हेलो अस्सलाम दोस्तों तो यार क्या हाल है? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे gross I mean gross profit margin ठीक है? Gross Profit मार्जिन के हवाले से डिस्कशन करेंगे, ठीक है? तो देखो Gross Profit मार्जिन को निकालने का तरीका ये होता है कि आपने ग्रॉस प्रॉफिट को डिवाइड करना होता है नेट सेल से, ठीक है? तो जब आप Gross Profit को डिवाइड करते हो नेट सेल से तो आपके पास Gross Profit मार्जिन आ जाता है, ठीक है? ग्रॉस प्रॉफिट आपको पता होगा कि इनकम स्टेटमेंट का आइटम है और ये किस तरह निकलता है? ये इस तरह निकलता है कि आपने जो नेट सेल्स है उसमें से cost of goods sold minus करना होता है तो आपके पास Gross Profit आ जाता है, ठीक है? अब देखो ये काफ़ी सारी चीज़ें बता रहा होता है। अगर ये रेशियो कम आता है आपका, ठीक है, जैसे लेट सपोज के सिक्स परसेंट या टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट इस तरह का रेशियो आता है आपके पास जो कि काफ़ी कम है, तो हो सकता है कि ये कुछ पॉसिबिलिटीज़ या कुछ कंक्लूजन आप इससे निकाल सको, ठीक है। जैसे the cost of buying buying inventory is increasing rapidly than the selling prices, ठीक है। इससे ये भी कंक्लूजन निकाल सकते हैं इन्वेस्टर्स के जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है उस, उस, उसमें जो इन्वेंट्री को, क्योंकि कंपनी क्या करती है कि पहले खुद इन्वेंट्री परचेज करती है, फिर उसके ऊपर थोड़ा मार्कअप लगा के फिर आगे सेल करती है, ठीक है। तो इससे ये कंक्लूजन हो सकता है कि जो इन्वेंट्री की जो इन्वेंट्री परचेज करती है वो उनकी प्राइसेस बढ़ रही हैं और काफ़ी स्पीड में बढ़ रही हैं as compare to their selling prices. जो जिस प्राइस में वो सेल कर रहे हैं वो प्राइस इतनी स्पीड में नहीं बढ़ रही, बल्कि और, और जिस प्राइस में वो ख़रीद रहे हैं कंपनी वो प्राइस काफ़ी स्पीड में बढ़ रही है, ठीक है। जैसे cost of goods sold company की स्पीड में बढ़ रही है और कंपनी के जो नेट सेल्स हैं वो काफ़ी स्लोली बढ़ रही हैं, ठीक है, उनकी प्राइसेस काफ़ी स्लोली बढ़ रही हैं, ठीक है। सो इससे एक तो ये चीज़ पता चलती है अगर ये रेशो कम आता है, ठीक है। दूसरा दूसरा ये पता चल सकता है कि whether the selling prices are decline due to competition, ठीक है। इससे ये भी हो सकता है कि इन्वेस्टर ये अंदाज़ा लगा ले कि जो सेलिंग प्राइसेस है वो कम हो रही हैं क्योंकि जो कॉम्पिटिटर्स हैं मार्केट में वो वो भी वो अपने वो अपना गुड जो है वो सस्ते से सस्ता बेच रहे हैं ताकि वो कॉम्पिटेटिव एडवांटेज अचीव कर सकें। तो जिसकी वजह से इस कंपनी को भी for the sake of competition अपनी प्राइसेस कम करनी पड़ रही हैं, ठीक है। सो एक और दूसरी मतलब हमने अभी अभी जाना कि दूसरी ये चीज़ या ये कंक्लूजन निकल सकता है, ठीक है। तीसरा ये कंक्लूजन निकल सकता है कि if there is a gross loss और the gross profit margin is lower that could mean there is a inventory theft, ठीक है। अब ये भी हो सकता है कि अगर कंपनी का कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बहुत ज़्यादा है और कंपनी को जो यहाँ पे ग्रॉस लॉस हो रहा है और ग्रॉस लॉस उसी सूरत में होगा जब कंपनी का कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड काफ़ी ज़्यादा आएगा, ठीक है, उसकी नेट सेल से ज़्यादा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आएगा। तो इसका मतलब कि कंपनी ने या तो लॉस सेल्स की हैं, ठीक है, लॉस सेल्स की हैं यानी कि जो जितने में कंपनी को पड़ा उससे भी कम में कंपनी ने बेचा, या तो फिर कंपनी का जो cost of goods sold company ने ज़्यादा इन्वेंट्री ले खरीदी थी लेकिन कम इन्वेंट्री सेल कर पाई और एंडिंग इन्वेंट्री काफ़ी कम बच गई, ठीक है। तो इसका मतलब कि इन्वेंट्री थेफ्ट हो रहा है, कोई इन्वेंट्री चोरी कर रहा है कंपनी की, ठीक है। तो ये भी कंक्लूजन निकल सकता है कॉस्ट इस Gross Profit Ratio से, ठीक है। अगर Gross Profit Ratio लोअर है और या नेगेटिव में है, ठीक है? नेगेटिव में यानी कि कंपनी को ग्रॉस लॉस हुआ है, ग्रॉस प्रॉफिट हुआ ही नहीं। तो इसका मतलब कि हो सकता है कि कोई इन्वेंट्री थेफ्ट कर रहा हो कि कंपनी का ग्रॉस लॉस तब होगा जब कंपनी को कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड काफ़ी ज़्यादा आएगा और काफ़ी ज़्यादा तब आएगा जब कंपनी ने इन्वेंट्री जितनी खरीदी होंगी उससे कम इन्वेंट्री सेल की होंगी, ठीक है? तो इससे मुख्तलिफ़ कंक्लूजन आप निकाल सकते हैं cost of I mean gross profit ratio से, ठीक है? So also if the gross profit ratio is lower then it could indicate that the company has lower markup on their product, ठीक है? क्योंकि कंपनी क्या करती है, मैंने जैसा कि बताया कि अपने प्रोडक्ट पे मार्कअप लगा के उसको थोड़ा पैसा ज़्यादा में, जैसे कंपनी ने दस रुपये में अगर कोई चीज़ खरीदी तो उसको पंद्रह रुपये में बेच दिया, यानी कि पाँच रुपये का मार्कअप लगा दिया। तो इससे ये भी पता चलता है कि कंपनी ने, अगर कंपनी का ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो कम है तो इससे एक कंक्लूजन ये भी निकल सकता है कि कंपनी ने मार्कअप अपना काफ़ी कम लगाया हुआ है, ठीक है, अपने प्रोडक्ट्स पे, ठीक है। अब सिर्फ इन्वेस्टर ही इसको एनालाइज नहीं करते हैं, इसको मैनेजर्स और ऑडिटर्स भी इससे जो है एक मीनिंगफुल कंक्लूजन निकाल सकते हैं, ठीक है। So it not just help managers, it also help other stakeholders. Other stakeholders है जैसे मैनेजर्स, एम्प्लॉयज़, ठीक है, कस्टमर्स, इन इन चीज़ इन इन ये ये तमाम लोग भी स्टेक होल्डर्स हैं, क्योंकि स्टेक होल्डर्स का मतलब होता है कोई भी ऐसा बंदा जो कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंटरेस्टेड हो कंपनी की फाइनेंशियल रिपोर्ट्स में या कंपनी में, ठीक है। So manager use this ratio to anticipate, anticipate करते हैं, एंटिसिपेट का मतलब होता है प्रेडिक्ट करना, ठीक है, प्रेडिक्ट their profitability, ठीक है। मैनेजर्स इसको देखते हैं कि हम हमें ग्रॉस प्रॉफिट इतना कमाया है तो ऑब्वियसली हमारा नेट प्रॉफिट इतना होगा, ठीक है। तो ये प्रेडिक्ट करते हैं कि हमारा नेट प्रॉफिट कितना होगा और हम और हमारा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इतनी है तो हमारा ग्रॉस प्रॉफिट कितना हो सकेगा, ठीक है। तो इससे जो है ये ये लोग एंटिसिपेट करते हैं और ये आगे की फ्यूचर एंटिसिपेट भी करते हैं कि अगर नेक्स्ट ईयर में हम इस ईयर में हमारा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इतना है और नेक्स्ट ईयर में अपना कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इतना होगा तो नेक्स्ट ईयर का ग्रॉस प्रॉफिट कितना होगा, तो इतना ग्रॉस प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो ये लोग प्रेडिक्शन करते हैं ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो के हिसाब से, या Gross Profit Ratio के पैटर्न्स देखते हैं कि Gross Profit Ratio जो है कितनी आ, कितनी इतनी स्पीड में इंक्रीज़ हो रहा है, कितने परसेंट से इंक्रीज़ हो रहा है, हर साल कितना इंक्रीज़ हो रहा है, और, और उस आ, उस जैसे लेट सपोज कि हर साल जो टेन परसेंट इंक्रीज़ हो रहा है तो वो जो है नेक्स्ट ईयर का भी टेन परसेंट इंक्रीज़ करके देखेंगे कि नेक्स्ट ईयर में हमारी जो है वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितना निकलेगा और ग्रॉस प्रॉफिट कितना आएगा, ठीक है। तो इससे जो है वो एंटिसिपेशन भी हो सकती है और मैनेजर से इसका इस्तेमाल करते हुए प्रेडिक्शन करते हैं, ठीक है, प्रोजेक्शन करते हैं और प्रोडिक्शन करते हैं, ठीक है। Manager also use this ratio in cost control, ठीक है। अब जैसे ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी कम आ रहा है तो वो तो वो लोग देखेंगे कि हम कौन सी ऐसी चीज़ है कि हम जिससे हमारे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को कम कर सकते हैं, ठीक है। या तो फिर हम जो है वो ट्रेड डिस्काउंट्स लें या कैश डिस्काउंट्स लें, या तो इन्वेंट्री किसी दूसरे सप्लायर से ख़रीदें जो कि चीप में हमें और अच्छी इन्वेंट्री बेचता हो लेकिन चीप में बेचता हो, ठीक है। तो इससे जो है वो कॉस्ट कंट्रोल के तरीके भी निकाल सकते हैं ग्रॉस प्रॉफिट Gross Profit Margin को देखते हुए, ठीक है। फिर auditor use this ratio to check the accuracy of accounting reports by looking into inventory, ठीक है। अब ये इस तरह भी देख सकता है कि ग्रॉस प्रॉफिट निकाला तो उसका, उसको पता चला कि ग्रॉस प्रॉफिट जो है वो काफ़ी कम है और इनकी जो इन्वेंट्री जो सोल्ड हुए हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, तो वो ये भी देख सकता है कि जो इन्होंने कहीं पे फाइनेंशियल रिपोर्ट में ज़्यादा इन्वेंट्री तो नहीं रिकॉर्ड की हुई as compare to their actual inventory, ठीक है। हो सकता है कि एक्चुअल में उन्होंने इतनी इन्वेंट्री सोल्ड ही ना की हो, लेकिन फाइनेंशियल, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स में उन्होंने जो इन्वेंट्री ओवर स्टेट कर दी हो और दिखा दी हो कि हमने इतनी सारी इन्वेंट्री सोल्ड, सोल्ड की ताकि स्टॉक प्राइसेस उनकी बढ़ जाए, ठीक है। तो ऑडिटर ये चीज़ भी देखकर अपना ओपिनियन दे सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इसको हम कैलकुलेट किस तरह करते हैं, ठीक है। तो उसको कैलकुलेट करना काफ़ी सिंपल है, आपको बस नेट सेल्स चाहिए और ग्रॉस प्रॉफिट चाहिए, ठीक है। तो जब आप नेट, जैसा कि हमने फॉर्मूला देखा था कि नेट सेल्स हमारे डिनोमिनेटर पे आती है, ग्रॉस प्रॉफिट हमारा न्यूमिनेटर पे आता है, ठीक है। तो ग्रॉस प्रॉफिट को हमने न्यूमिनेटर पे लिखा और नेट सेल्स को हमने डिनोमिनेटर पे लिखा और मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से, तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा eighty percent, which is very good, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा है, अच्छा है क्योंकि ये, ये बता रहा है कि कंपनी ने अपने नेट सेल्स क्या एटी परसेंट जो है वो ग्रॉस प्रॉफिट में कन्वर्ट किया, ठीक है। एटी परसेंट अपनी नेट सेल का ग्रॉस प्रॉफिट में कन्वर्ट किया, यानी कि फाइव लाख अगर उनकी नेट सेल्स हुई थी तो उनका जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो फोर लाख हुआ, यानी कि सिर्फ एक लाख उनकी जो इन्वेंट्री की कॉस्ट थी, यानी कि एक लाख की इन्वेंट्री उन्होंने चार लाख में सेल की और जिसकी वजह से इनका जो नेट सेल्स है वो फाइव लाख का आया, ठीक है। I mean sorry, एक लाख की इन्वेंट्री उन्होंने पाँच लाख में सेल की, ठीक है। So this is what it it's actually telling us. अगर ये ratio for example twenty percent होता, ठीक है, ये एटी परसेंट नहीं होता, ये ट्वेंटी परसेंट होता, लेट सपोज कि ये ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है। तो इसका मतलब कि कंपनी ने इतना अच्छा खासा, मतलब इतना अच्छा मार्कअप नहीं लगाया, या हो सकता है कंपनी को इन्वेंट्री थेफ्ट हो रहा हो, या तो फिर कंपनी की जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, और कंपनी की जो नेट सेल्स है वो काफ़ी कम है, तो जिस वजह से ग्रॉस प्रॉफिट कंपनी ने काफ़ी कम कमाया है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होते हैं, दीगर एक्सपेंसेस लगते हैं, ठीक है, फिर नेट प्रॉफिट आता है। तो अगर कंपनी ने ट्वेंटी परसेंट कमाया तो उसका मतलब कि ऑब्वियसली कंपनी को नेट लॉस आना है, ठीक है। कंपनी अपने एक्सपेंसेस को कभी भी पूरा नहीं कर पाती, पाएगी, ठीक है, या हो मतलब ये हो सकता है कि ऐसा हो, ठीक है। और, और अब हम देखते हैं कि इसको जो है किस तरह कंपेयर करते हैं हमारे इन्वेस्टर्स और किस तरह इसको एनालाइज किया जाता है, ठीक है, या किस तरह ये कंक्लूजन निकाला जाता है कि ये अच्छा है या बुरा है, ठीक है, कंपनी अच्छे वक्त में, अच्छे वक्त में है या रेनी डेज में है, ठीक है। सो इसको कंपेयर कर सकती है कंपनी एक तो इंडस्ट्रियल एवरेज से। अब इंडस्ट्रियल एवरेज क्या होते हैं, ये तमाम कॉम्पिटिटर्स के ग्रॉस प्रॉफिट का, I mean cost gross profit margin का, ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन का एवरेज होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक competitor A, competitor B, competitor C, competitor D, competitor E, ठीक है, इन सब का जो है वो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन ले लिया, ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन ले लिया इन सब का, फिर उन सबके जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन का मैंने एवरेज निकाल लिया तो वो मेरा बन जाएगा इंडस्ट्रियल एवरेज, ठीक है। फिर मैं उस इंडस्ट्रियल एवरेज को अपनी कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन से कंपेयर करूंगा और फिर मैं कंक्लूड करूंगा कि मेरी कंपनी का जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है वो अच्छा है या बुरा है, ठीक है।
और इस तरह हमें जो इसको प्रीवियस रेशियो से भी कंपेयर कर सकता हूँ कि मैं देखूँगा कि प्रीवियस मेरा जो रेशियो फॉर एग्जांपल अगर प्रीवियसली मेरा पास फोर्टी परसेंट था और अब मेरे पास फिफ्टी परसेंट है तो मैं कहूँगा कि अब ये प्रोग्रेस कर रही है कंपनी, ठीक है। इनका जो Gross Profit है वो डे टू डे इंक्रीज होता जा रहा है, ठीक है। इससे मैं ये इसका ये कंक्लूजन भी निकाल सकता हूँ, ठीक है। दूसरा ये कंपनी जो इसको सिंगल या मल्टीपल कॉम्पिटिटर से भी कंपेयर कर सकती है, यानी कि उनके Gross Profit मार्जिन से भी कंपेयर कर सकती है अपना Gross Profit मार्जिन या इन्वेस्टर्स, ठीक है। कंपनी नहीं, कंपनी ऐसा नहीं करती, मोस्टली जो इन्वेस्टर्स ऐसा करते हैं क्योंकि उनको डिसाइड करना होता है कि मुझे मैं जो इनकी कॉम्पिटिटर में इन्वेस्ट करूँ या इस कंपनी में इन्वेस्ट करूँ, ठीक है। फिर हम यहाँ पे हमने एक तरह से एनालाइज किया हुआ है, ठीक है। एक कंपनी है जिसका Gross Profit मार्जिन जो है वो फिफ्टी सिक्स परसेंट है और हमारे पास जो इंडस्ट्रियल एवरेज है वो सिक्सटी एट परसेंट चल रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब कि हमारी ये वाली जो कंपनी है, इस ये वाली जो कंपनी है Gross Profit मार्जिन, उसका जो Gross Profit मार्जिन है वो कम है, ठीक है, इंडस्ट्रियल एवरेज से, ठीक है, ठीक है। तो इसका मतलब कि कंपनी अंडर परफॉर्म कर रही है in terms of their profitability, ठीक है, क्योंकि इंडस्ट्रियल एवरेज, क्योंकि इनके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो ज़्यादा Gross Profit कमा रहे हैं, जबकि हमारी जो कंपनी है वो कम Gross Profit कमा रही है, वो फिर से फिफ्टी सिक्स परसेंट ही कमा पा रही है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास दूसरा सिनेरियो है जहाँ पे हमारी कंपनी जो है वो ninety I mean eighty nine percent जो है वो Gross Profit ratio उसका है, ठीक है, और इंडस्ट्रियल एवरेज अभी भी सिक्सटी एट एट ही चल रहा है, ठीक है, सिक्सटी एट परसेंट ही चल रहा है। तो इसका मतलब कि हमारी कंपनी जो है वो इंडस्ट्रियल एवरेज से अच्छा परफॉर्म करी है, यानी कि अपने कॉम्पिटिटर से ज़्यादा Gross Profit कमा रही है, ठीक है। तो इन्वेस्टर ऑब्वियसली अब इसमें इन्वेस्ट करेगा, अदरवाइज जो है यहाँ पे जो इन्वेस्टर कॉम्पिटिटर्स में इन्वेस्ट करेगा, ठीक है। So this is it, thank you very much for watching this video, have a great day and अल्लाह हाफिज़।